सभी दर्शकों को ऋषिपाल दून का नमस्कार। दोस्तों, आज हम फिर पहुँचे हैं दिल्ली और हमारे साथ है हमारी बहन संतोष। ये बताएंगी कि मनुष्य ने जो अपना जीवन है किस ढंग से व्यतीत करना चाहिए, किस ढंग का व्यवहार करना चाहिए और अपनी जो जीवन की जीवनशाला है ये इस तरह से बितानी चाहिए। आइए संतोष के साथ। बेबे नमस्कार।
नमस्कार।
एक बार अपना दर्शकों को पूरा नाम बता दे।
मेरा नाम सन्तोष गर्ग है और मैं हरियाणा की हूँ और रहती मैं दिल्ली में हूँ।
अच्छा। हम्म। हम्म। दिल्ली में रहती है।
जी।
तो मेरी बहन, सबसे पहले आप प्रश्न रहेगा, आप की कितनी एज होली? Fifty Four.
four.
तो आपका जो ज़िंदगी का अनुभव हो कैसे रहा, तो आपने क्या क्या देखा?
ज़िंदगी में काफ़ी उतार चढ़ाव होते ही हैं।
हाँ।
काफ़ी उतार चढ़ाव देखे मैंने।
हाँ, दुख भी आते हैं, सुख भी आते हैं।
दुख भी आए, सुख भी आए, लेकिन मेरे साथ एक बहुत अच्छी बात ये हुई कि मुझे परमेश्वर मिल गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं काफ़ी दुखी थी, स्ट्रेस रह से रहती थी, काफ़ी स्ट्रेस था मेरे जीवन में कुछ बातों को लेके, लेकिन हो सकता है परमेश्वर के पास आने का एक ज़रिया हुआ हो इन बातों को।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो मैं किसी को भी ब्लेम नहीं करूँगी कि किसकी वजह से था, क्या था, क्योंकि परमेश्वर ने मेरे लिए रास्ता खोला, इस बात के लिए मुझे खुशी है।
हम्म।
और ऐसे ही मेरे जब उन्होंने वहाँ के जो सीनियर्स होते हैं, जो बिलीवर है, उन्होंने प्रार्थना की, वैसे ही मेरे अंदर कुछ हुआ, कुछ ऐसा हुआ कि मुझे जो छुटकारा मिल गया, मुझे परमेश्वर की प्रेजेंस का अनुभव हुआ।
हम्म। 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 कुछ मिला है। अच्छा बहन जी, आप जैसे चर्च में गई तो आपने घर में फिर कैसी शांति आई वहाँ जाने के बाद, कैसा प्यार बढ़ा?
हम्म। घर में
हाँ, वहाँ जाने के बाद कितनी शांति आई और कितना प्यार बढ़ा वहाँ जाने के बाद?
वहाँ जाने के बाद तो मेरा जीवन ही बदल गया, जीवन ही बदल गया।
जीवन ही बदल गया।
जैसे मैं मृत्यु से अंधकार, मृत्यु और अंधकार में थी, वैसे मैं ज्योति में आ गई और मुझे पता चलने लग गया कि क्या सही है और क्या गलत है, क्योंकि जब तक इंसान परमेश्वर को नहीं जानता तब तक वो समझ ही नहीं पाता कि गलती मेरी है या सामने वाले की है।
अच्छा। हम्म।
वो अंधकार में है,
तो आपको ये महसूस होया अगबे मैं अंधकार से प्रकाश की ओर गई हूँ।
प्रकाश की ओर आ गए।
ठीक, बहुत बढ़िया। अच्छा, आजकल वे भी एक देख रहे हैं, एक आद इंसान दूसरे इंसान से झूठ बोल रहा है, ठगी मार रहा है, बेईमाना कर रहा है, इनका क्या इलाज होगा?
ये भी बदल सकते हैं अगर ये इनके पास शुभ समाचार पहुंच जाए, यीशु मसीह का शुभ समाचार कि उसने, क्योंकि सारा जो भी कारण है, जो भी बुराई की जड़ है पाप, और पाप क्षमा करने का अधिकार सिर्फ यीशु मसीह के पास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब पाप ही हट जाएगा तो ठगी चोरी कौन करेगा फिर?
हम्म। हम्म।
क्योंकि पाप की वजह से इंसान कर रहा है ना, उसके अंदर पाप है।
हम्म।
और पाप यीशु मसीह के पास जाने से यीशु मसीह ने एक काम किया, मैं आपको बताती हूँ, क्रूस पे काम किया पूरी मानव जाति के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
उसने अपना बलिदान किया, खुद परमेश्वर धरती पे आए मानव रूप धारण करके, उन्होंने अपना बलिदान किया, दुख उठाया, पूरे मानव जाति ने जितने पाप किए सभी पापों के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर बस सिर्फ हमें क्या करना है इंसान को, उस बात पे विश्वास करना है कि ये काम मेरे लिए भी किया।
हम्म। हम्म।
उसी टाइम उसी पल हमारा, हमारे पाप क्षमा हो जाते हैं और हमारा उद्धार हो जाता है और हम स्वर्गीय राजा की, परमेश्वर की संतान बन जाते हैं, बेटा बेटी बन जाते हैं।
हम्म। हम्म।
उससे पहले हम एक उसकी सृष्टि हैं, लेकिन जैसे इस काम पे हमने विश्वास किया, जो परमेश्वर ने प्रबंध किया, उ-, उसी टाइम हम उसके बेटा बेटी बन गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम उसे हे अब्बा हे पिता कह के पुकार सकते हैं और वो हमारी सुनता है।
हम्म।
ये
अच्छा, एक बहन जी हमने और देखा है, जहाँ भी देखते हैं ईसा मसीह का इतना त्याग, इतना बलिदान दिया उनमें, उनके हाथों में जैसे ये कील गड़वाना, शरीर में गड़वाना, इसका क्या मतलब है?
हम्म। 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 इसका, इसके बिना मानव जाति का उद्धार नहीं था।
अच्छा।
हाँ, मानव, क्योंकि मानव जाति इतना पापी हो गई कि वो किसी तरह से ना अपने कर्मों से, ना अपनी भक्ति से, क्योंकि मनुष्य के कर्म क्या है, मैले चिथड़ों के समान है।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे कर्म भी तो पापमय हो गए, हम पापी हैं तो कर्म भी तो पापमय हो गए।
हम्म। हम्म।
तो हमारे कर्मों से और मोक्ष का, पाप से छुटकारे का कोई लेना देना ही नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
सिर्फ वो तो परमेश्वर की अनुग्रह है, इंसान के लिए दया है परमेश्वर की कि उसने प्रबंध किया, इसलिए मनुष्य धर्मी हो जाता है, नहीं तो सारे ही मनुष्य नरक चले जाते अगर परमेश्वर प्रबंध ना करते तो।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, अब थोड़ी बेबे इनसे हट के बात पूछेंगे आपसे।
हाँ पूछिए।
ये आपके साथ कौन है?
मेरी बेटी है।
तेरी बेटी है।
जी।
अच्छा एक बता, बेटे में और बेटी में क्या अंतर है? कोई अंतर दिखाई देता है तेरे को?
कोई नहीं अंतर है, बराबर है दोनों।
बराबर है। आपकी दुख सुख की बेटी पूछती है या बेटा पूछता है?
दोनों पूछते हैं।
नहीं, बेटी ज्यादा पूछती होगी।
नहीं, ऐसा नहीं है।
ऐसी नहीं बात है, बराबर है बिल्कुल।
बिल्कुल नहीं है, हाँ, बिल्कुल बराबर।
तो क्या नाम है बेटी का?
बेटी का नाम मोविका गर्ग।
अच्छा, गर्ग।
जी।
कभी कभी जब जैसे अभी ये बहन शादीशुदा है, कभी आती है तो अपनी माता का सहारा ला के पूछती है, माता तो दुखी है, सुखी है, और क्या खाने को तेरा दिल करता है, तो तेरे मन की पूछती है?
हाँ। बिल्कुल पूछती है। हाँ, बिल्कुल पूछती पूछती है।
पूछती है गुड़िया?
हूँ हाँ हमारा पूछे भी है।
हाँ।
नहीं, पूछती है, पूछती।
हाँ, पूछती है।
पूछती है।
हाँ।
हुँ।
तो फिर इसमें ज़्यादा मोह होना चाहिए। बेटा तो कभी ऐसा नहीं पूछता। बेटा तो यही पूछेगा माँ खाना ले दो बस।
ऐसा ऐसा देखो, हमने मेरा परमेश्वर ऐसा है, वो बिल्कुल पक्षपात नहीं करता है और फिर मैं भी उसकी संतान हूँ तो मुझे भी नहीं करना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसा फ़र्क नहीं होना चाहिए।
देखिए हमने नारी जाति में देखा है कि बेटी में ज़्यादा मोह होता है बेटे से।
हम्म।
इसका क्या कारण है?
इसका मैं नहीं बता सकती क्योंकि मेरे अंदर ये चीज़ें नहीं है। इस बारे में बता नहीं सकती।
क्यों आप में नहीं है?
हम्म।
अच्छा।
और मेरे ख्याल से तो सभी में नहीं होगा क्योंकि बोलते हैं ना दो आंखें अब इसको कम हम आंखें या इसको कम आंखें ये तो हो नहीं सकता ना।
नहीं वो तो ठीक है।
हम्म।
हम एक लोकल एरिया से हैं और सभी माओ की आशी भी करते हैं बुज़ुर्ग आकर अपनी बेटी को पल्ला तला का दिया है और किया दिया है।
हम्म। हम्म।
तो कभी ऐसा नहीं करते आप कभी?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं करते।
बिल्कुल नहीं। जो भी देना हो सीधा खुल के देती है।
वो बच्चे हाँ भाई मेरे से ज़्यादा प्यार करते हैं इसको वो मुझसे ज़्यादा देते हैं।
अच्छा। हाँ। तो ये थी हमारे साथ हमारी बहन संतोष। बने रहिए अगली वीडियो तक। तब तक वंदे मातरम, जय हिंद, नमस्कार।